हेलो एवरीवन, हाय। तो आज हम एक ऐसी क्वेरी की बात करने वाले हैं ना, मतलब I think it is the most common query, चाहे स्टूडेंट जेई की तैयारी कर रहा हो चाहे NEET की तैयारी कर रहा हो, मतलब फिजिक्स बहुत से लोगों के लिए सरदर्द होती है ना। और उसमें से कई स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं जो कहते हैं सर हम पूरे नोट्स कंप्लीट कर रहे हैं, डीपीपीज कंप्लीट कर रहे हैं सर, बहुत सारे क्वेश्चंस कर रहे हैं, hc verma भी कर रहे हैं सर, मतलब इतना सब करने के बाद भी फिजिक्स में सर हमको कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा है ना, है ना। जब नए क्वेश्चन उठाते तो खुद से सॉल्व नहीं होते या फिर एग्जाम में जाते हैं तो नहीं हो पाते, तो मतलब क्या गड़बड़ कर रहे हैं ना। तो देखो बात यह कि डेफिनेटली गड़बड़ हो रही है और पढ़ने के तरीके में गड़बड़ हो रही है। तो मैं ये चीज समझना है कि फिजिक्स बाकी किसी भी सब्जेक्ट की तरह नहीं, नॉट इवन लाइक मैथमेटिक्स, मतलब फिजिक्स को पढ़ने का बिल्कुल एक अलग तरीका होता है। और याद रखना तुम जिस तरह से केमिस्ट्री पढ़ रहे हो या मैथ्स पढ़ रहे हो, अगर तुम उसी तरीके से फिजिक्स पढ़ रहे हो तो then there is something definitely wrong, है ना। और एक चीज और, फिजिक्स को पढ़ने के कोई दो तरीके नहीं होते, है ना। There is only one way of studying physics, है ना, और तुम इसको कभी रट नहीं सकते। फिजिक्स की एक चीज के बारे में ध्यान रखना, चाहे तुम जेई की फिजिक्स देने वाले हो, चाहे jee mains हो, चाहे jee advanced हो, यहां तक कि चाहे NEET एग्जाम हो, तुम फिजिक्स का पेपर रट के नहीं कर सकते। फिजिक्स में तुमको दिमाग लगाना सीखना पड़ेगा ना, फिजिक्स को कॉन्सेप्चुअली स्टडी करना पड़ेगा। और वो कैसे करें, जैसे कई बच्चे होते हैं hc verma करने के बाद भी बोलते हैं उनको कॉन्फिडेंस नहीं आता, जबकि HC Verma is a very conceptual book, so what they are doing, they are doing it wrong, है ना। तो सही तरीका क्या है यार करने का, है ना, ठीक है। तो इस पे अपन बात करने वाले हैं। So let's start the video. सबसे पहले वीडियो स्टार्ट करने से पहले बता देते हैं भाई, जिन्होंने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है सब्सक्राइब कर लो, वीडियो को लाइक कर लो, है ना। <coughs> इंस्टाग्राम पे बहुत सारी चीजें शेयर करते रहते हैं, मैं लाइव भी आता हूं, है ना, इंटरेक्ट करने के लिए, तो इस पे भी फॉलो कर सकते हो if you are on the Instagram. सबसे इंपॉर्टेंट भाई telegram है, NEET के बच्चे NEET वाला चैनल फॉलो कर लें telegram का, IIT JEE वाले IIT JEE का, है ना, क्योंकि unacademy पे मेरे बहुत सारे New Batches आते हैं, बहुत सारी free live classes होती है, यूट्यूब पे भी होती है, तो हर चीज का जो लेटेस्ट अपडेट है ना, अगर तुम्हें कुछ भी पता करना है कि अभी कौन सा बैच आया है हमारा, चाहे मेरा NEET में हो चाहे जेई में हो, जो kota के टॉप टीचर्स के साथ बैचेस आ रहे हैं वो कौन से हैं ना, ठीक है, तो वो सारे अपडेट्स तुमको telegram पे मिलेंगे। मतलब जितनी भी फ्री क्लासेस होती हैं, जो फ्री मटेरियल होता है, हर चीज, all the update you will get on Telegram channel. तो ये जरूर फॉलो कर लेना, इन सारी चीजों की लिंक तुम्हें डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, you just have to click और तुम पहुंच जाओगे वहां पे। physicsaholics की वेबसाइट जरूर चेक कर लेना। हमने कहा है कि बहुत सारा हाई क्वालिटी कंटेंट हमने कंप्लीटली फ्री में अपलोड करा हुआ है, जैसे पूरी kota की डीपीपी NEET के बच्चों की अलग, जेई के बच्चों की अलग पूरी अपलोड करी हुई है विद वीडियो सॉल्यूशन, है ना, और भी बहुत सारी चीजें अपलोड कर रहे हैं, previous year question and everything, है ना। तो चेक करो, and it is completely free, there will there won't be any ads, है ना, कोई एड तक नहीं होगा वहां पे ना, तो बिल्कुल डिस्ट्रैक्शन फ्री पढ़ाई कर सकते हो। और unacademy पे मुझे जरूर फॉलो कर लेना ना, तो unacademy पे मेरी पेड कोर्सेज भी होते हैं ना, JEE NEET के जो प्रॉपर कोर्सेज होते हैं बैचेस, उसमें ज्वाइन कर सकते हो ना, जिन भी बच्चों को फिजिक्स में दिक्कत है। नहीं तो बहुत सारी मेरी फ्री क्लासेस होती है, उनको भी कर सकते हो ना, इसकी भी लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। और बाकी जो बच्चे डिसाइड करते हैं कि भाई वो फिजिक्स मुझसे पढ़ना चाहते हैं, चाहे NEET के लिए चाहे जेई के लिए, दोनों के लिए अलग अलग बैचेस हैं मेरे, है ना।
वो unacademy Plus का सब्सक्रिप्शन ले सकते लेते ले सकते हैं। आई थिंक ये सबको पता होगा, unacademy पे रेफरल कोड होता है जिससे टेन परसेंट ऑफ मिलता है। My referral code is physics live है ना, इससे तुम्हें हंड्रेड परसेंट एक्सेस मिलेगा तीनों सब्जेक्ट का, ठीक है। इसको कर सकते हो। और आई थिंक ये प्राइसेस वगैरह सबको पता ही है ना। अगर कोई क्वेरी है वही सब्सक्रिप्शन वगैरह से रिलेटेड तो मेरे को telegram पे मैसेज कर सकते हो, पीजे सर unacademy है ना, इसकी भी लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी ना, तो सीधे मैसेज कर सकते हो डायरेक्टली कि सर हम कौन सा बैच ज्वाइन करना चाहिए, मेरी ये सिचुएशन है, मैं 2023 के लिए पेपर देने वाला हूँ या 2024 में या 2022 में, whatever query is you can message, है ना। अगर कोई भी क्वेरी है ना तो सब्सक्रिप्शन लेने से पहले मुझे मैसेज कर देना, उसके बाद ही सब्सक्रिप्शन लेना ना कि सर मेरे लिए ये सही होगा या नहीं होगा, या फिर मुझे ऑफलाइन में करना चाहिए ना, क्योंकि हर बच्चे वो डिपेंड करता है स्टूडेंट टू स्टूडेंट, है ना। चलो यार स्टार्ट करते हैं अपना वीडियो ना। तो what is the correct order of studying physics, and this is the only order, and there is no second way of studying physics, remember, है ना। तो आई थिंक सबको पता होगा, जब मैं खुद की पढ़ाई कर रहा था मैंने पूरी सेल्फ स्टडी करके करी थी फिजिक्स ना। I just had HC Verma, school में था उस वक्त, तो स्कूल के टीचर्स की तो क्लासेस सुनता ही नहीं था ना, क्योंकि they want they were not able to, पहले तो वो इतना कॉन्सेप्चुअली पढ़ाते नहीं थे और डाउट्स वगैरह नहीं बता पाते थे ना, ठीक है। तो I did it myself, how I did it and how you can do it, है ना, ठीक है। तो देखो बात करते हैं, इनमें से कई चीजें तुमको पता होंगी, पर हो सकता है उसके अंदर तुम गलतियां कर रहे हो, बहुत सी चीजें शायद तुम कर भी ना रहे हो ना। तो it is also like a checklist कि तुम क्या गड़बड़ कर रहे हो ना, और इसी ऑर्डर में करना है ना। जो बच्चे मुझसे पढ़ रहे हो उनको तो इसी ऑर्डर में करना ही है, तुम कहीं और पढ़ रहे हो तब भी तुम इसी ऑर्डर में पढ़ना है ना। तो व्हाट इज द राइट, है ना। देखो सबसे पहले तो यार देखो एक टीचर तो बहुत इंपॉर्टेंट होता है, तुम्हें एक राइट टीचर चाहिए ना, है ना। और टीचर ऐसा होना चाहिए जो पहले तो रटा ना रहा हो फिजिक्स को ना, क्योंकि फिजिक्स को रट नहीं सकते कुछ भी करके ना। जैसे NEET aspirants के साथ सबसे ज्यादा ये दिक्कत होती है, NEET के बच्चे से क्या करते हैं, एक तो यूट्यूब पे अगर तुम सौ में से निन्यानवे वीडियो खोलोगे फिजिक्स रिलेटेड तो वो गलत तरीके ही सिखा रहे होते हैं। यही रीजन होता है कि बच्चे तीन तीन चार चार साल तक ड्रॉप लेते रहते हैं, ड्रॉप लेते रहते हैं और फिर भी उनका नहीं होता नहीं, क्योंकि वो फॉर्मूला से फॉर्मूला रट रहे होते हैं ना। तो पहले तो सही टीचर ढूंढो जो प्रॉपर फिजिक्स को समझाए। फिजिक्स एक ऐसा सब्जेक्ट है, चाहे तुम्हें इनहेरेंटली अभी पसंद ना हो फिजिक्स, जब तुम एक सही टीचर से पढ़ोगे ना तुम्हें उससे प्यार हो जाएगा, है ना। तो एक सही टीचर ढूंढो जो कॉन्सेप्चुअली पढ़ा, जो फिजिक्स को फिजिक्स की तरह पढ़ा रहा है, रादर रादर देन बस फॉर्मूला और उस पर बस प्रैक्टिस करवा रहे हैं क्वेश्चन, है ना। उससे तुम्हारा सिलेक्शन नहीं होगा ना। क्यों? क्योंकि अभी तो उन्होंने वो फॉर्मूला तुमको दिखा दिया और क्वेश्चन करा दिए, एग्जाम में तुमको नहीं पता होगा कौन सा फॉर्मूला लगना है, है ना। और उसमें हल्का सा भी चेंज कर देंगे ना तो वो फॉर्मूला काम नहीं आएगा। तो फिजिक्स को सिर्फ कॉन्सेप्चुअली पढ़ा जा सकता है ना। आपको जेई में बहुत ज्यादा डेप्थ में जाना होता है, NEET में नहीं जाना होता ना। तो तुम्हें एक सही टीचर पहले ढूंढना जरूरी है, वरना क्योंकि एक टीचर का इंपॉर्टेंस बहुत ज्यादा होता है ना, मतलब तुम जितना समझते हो उससे बहुत ज्यादा होता है एक टीचर का इंपॉर्टेंस, है ना। एक सही टीचर तुम्हारी रैंक बहुत ऊपर पहुंचा भी सकता है और एक गलत टीचर तुम्हें मतलब तुम्हारी रैंक खराबी कर, कर सकता है ना। तो सबसे पहले तो भाई एक सही टीचर ढूंढना है। आई थिंक आजकल बहुत सारे ऑप्शंस हैं, ऑफलाइन में kota में जाओगे बहुत अच्छे अच्छे टीचर्स मिलेंगे। unacademy तो इंडिया के सारे टॉप टीचर हैं ही, चाहे जेई की तैयारी करो चाहे NEET के, मतलब जिन टीचर्स ने multiple times A I R one produce करी है, सारे लगभग almost all the top teachers are at this point teaching on unacademy, है ना। तो पहले तो सही टीचर चूज करो, this is the most important step. मतलब इन सब में सबसे क्योंकि क्योंकि उनके गाइडेंस में फिर तुम्हारी आगे की जो सारी जर्नी है वो उनके गाइडेंस में चलने वाली है ना। जो बच्चे मेरे बैचेस ज्वाइन करना चाहते हैं वो मेरे बैचेस ज्वाइन कर सकते हैं ना। जब तुम unacademy में जाओगे you will find me on the top and you can follow me, है ना।
तो ठीक है, पहली स्टेप तो ये है यार, है ना, सबसे पहले तो एक सही टीचर, है ना। उसके बाद देखो ध्यान रखना है कि पहले तो हर रोज क्लास नोट्स रिवाइज होने चाहिए। कई बच्चे इसमें ही गड़बड़ करते हैं ना कि आज की क्लास के लिए उसका तुरंत क्वेश्चन लगाने चालू कर दिए। नहीं यार भाई, भाई माना कि फिजिक्स मतलब लॉजिकल सब्जेक्ट है, पर उसको भी एटलीस्ट कुछ रिवीजन चाहिए होते हैं, वरना चीजें दिमाग में नहीं बैठती है ना। तो जब तुमने क्लास करी उसके बाद उसी दिन जो तुमने आज पढ़ा है वो उसी दिन रिवाइज हो जाना चाहिए। जैसे तुमने डेढ़ घंटे की क्लास करी, अब तुम्हें घर पे आके रिवीजन करने में समय लग सकता है, आधा घंटा, एक घंटा, डेढ़ घंटा, डिपेंडिंग ऑन, दो घंटे भी लग सकते हैं भाई, वो टॉपिक पे भी डिपेंड करता है तुमने कितने ध्यान से क्लास सुनी, कई चीजों पे डिपेंड करता है, स्टूडेंट टू स्टूडेंट वेरी भी करता है वो टाइम, है ना। पर तुम्हें प्रॉपर करना है ना, और इसमें समय लगता है, इसमें समय लगता है ना। जितने भी क्वेश्चन टीचर ने क्लास में कराए थे जो तुम ऑन द स्पॉट क्लास में सॉल्व नहीं कर पाए थे, उनको अब आके ट्राई करो, उनको बिना देखे सॉल्व करने की कोशिश करो, नहीं हो रहा तो फिर देखो कि भाई टीचर ने कैसे करवाया, सीखो सब, क्योंकि पता है सबसे अच्छा कलेक्शन तुम्हें जो मिलता है नोट्स में मिलता है। जैसे जो बच्चे मुझसे पढ़ रहे हैं ना, तो, तो उनको तो भाई चिंता ही नहीं करनी, क्योंकि नोट्स के बाद से कुछ नहीं आना एग्जाम में ना, एक भी कॉन्सेप्ट नहीं आएगा नोट्स के बारे में। नोट्स आर हंड्रेड परसेंट सफिशिएंट। कई क्वेश्चन तो सीधे सीधे उठ के आते हैं एग्जाम में ना, हर साल आते हैं, हर साल, चाहे NEET हो चाहे जेई हो, है ना, ठीक है। तो ये इसलिए बोलते हैं टीचर बहुत इंपॉर्टेंट है, फिर नोट्स तुम्हारे बहुत इंपॉर्टेंट है। तो नोट्स सबसे पहले बहुत अच्छे तरीके से तैयार होने चाहिए, ठीक है। अब देखो नोट्स, अगर तुम क्लास में जो बच्चे ऑफलाइन में पढ़ रहे हैं उनको तो भाई रिकॉर्डेड तो कोई ऑप्शन नहीं होता, तो तुम्हें बहुत ध्यान से सुनना है क्लास को और स्पीड में नोट्स बनाने हैं ना, कुछ भी छूटना नहीं चाहिए। जो बच्चे ऑनलाइन पढ़ रहे हैं उनको दिक्कत नहीं, अगर क्लास में मान लो कुछ मिस भी हो जाता है तुम नोट्स लिख भी नहीं पाते कोई चीज, है ना, तो रिकॉर्डिंग देख सकते हो उतने से पार्ट की, पूरे लेक्चर की रिकॉर्डिंग नहीं देखनी, उतने से पार्ट की रिकॉर्डिंग देख के कवर कर सकते हो। कुछ अगर नोट्स में मिस हो गया या फिर कोई टॉपिक तुम्हें लग रहा है कि तुम भूल गए हो ना, तो तुम उतने से पार्ट की रिकॉर्डिंग देख सकते हो। ये एक बहुत बड़ा एडवांटेज है ऑनलाइन का ऑफलाइन के ऊपर, है ना। हर चीज के अपने एडवांटेज और डिसएडवांटेज होते हैं, मतलब ये एक बहुत मेजर एडवांटेज है ऑनलाइन क्लासेस के ना, कि तुम उस पार्ट की रिकॉर्डिंग देख सकते हो, तुम उसे आराम से समझ सकते हो, है ना। अगर कभी कोई क्लास मिस हो जाती है तो उसको भी कवर कर सकते हैं। उसके बाद अगली स्टेप होती है डीपीपी, है ना। तुम किसी भी अगर अच्छी कोचिंग में अच्छे टीचर के गाइडेंस में पढ़ोगे, वो तुम्हें बुक्स वगैरह नहीं, डीपीपी देते हैं, उनकी खुद की पर्सनलाइज्ड डीपीपी दी जाती है ना, कि उन्होंने आज लेक्चर में जो तुम्हें पढ़ाया उससे रिलेटेड क्वेश्चन। डीपीपी का मतलब होता है डेली प्रैक्टिस प्रॉब्लम्स, है ना, ठीक है। तो ये कल्चर बंसल क्लासेस से स्टार्ट हुआ था kota में, और आज लगभग इंडिया की हर टॉप कोचिंग में फॉलो होता है। मतलब इस सिस्टम ने ही इंडिया की टॉप रैंक्स प्रोड्यूस करी है, चाहे जेई हो चाहे NEET हो, मतलब कंटिन्यूअसली हर साल प्रोड्यूस कर रहा है ना। तो हर रोज डीपीपी करना बहुत इंपॉर्टेंट है, रिलेवेंट डीपीपी। ये तुम कोई मार्केट से खरीद के किसी किताब से नहीं कर सकती ये वाली चीज है ना, क्योंकि हर टीचर का पढ़ाने का तरीका अलग अलग है ना। तो उस टीचर ने आज उस क्लास में जो पढ़ाया है वो डीपीपी से ना। तो अगर तुम भाई physicsaholics में भाई मुझसे पढ़ रहे हो तो मेरी सारी डीपीपी तुम्हें पता ही है, है ना, अपलोडेड है। रेगुलर डीपीपीज मिलती है, NEET के बच्चों को अलग मिलती है, जेई के बच्चों को अलग, और jee advanced की अपनी अलग डीपीपीज मिलती है तुमको, है ना। यहाँ तक कि और हर एक क्वेश्चन का हम वीडियो सॉल्यूशन वगैरह भी प्रोवाइड करते हैं ना। तो मैं तुम्हें दिखा देता हूँ, ये चीज इंडीड हमने वेबसाइट पे अपलोड कर दी है, है ना, हमारी वेबसाइट पे अपलोड है। इंडीड जो बच्चे मुझसे unacademy पे नहीं पढ़ रहे हैं वो भी इसको एक्सेस कर सकते हैं ना, मैं दिखा देता हूँ ना। तो मैं कुछ नहीं करना, physicsaholics लिखना है ना, इसकी लिंक भी तुम्हें डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी ना, वेबसाइट की लिंक। वेबसाइट पे जाओ physicsaholics डॉट कॉम, तो यहाँ पे बहुत सारी चीजें डली हुई हैं, कोई ऐड नहीं है, इट इज कंप्लीटली फ्री है ना। तो तुम्हें जैसे डीपीपी चाहिए ना, तो स्टडी मटेरियल में जाओ, यहाँ पे असाइनमेंट डीपीपी तुम्हें मिल जाएंगे ना। तो देखो सारी डीपीपी तुमको मिल जाएंगी यहाँ पे, है ना। ये NEET और jee mains के बच्चों की डीपीपी है जैसे रोटेशन की। फिर जो बच्चे jee advanced देना चाह रहे हैं उनके लिए ये भी है ना, उनको दोनों करनी है जो jee advanced वाले ना। जो NEET कर रहे हैं उनको सिर्फ ये वाली करनी है ना। ज्योमेट्रिकल ऑप्टिक्स हर टॉपिक पे तुम्हें मिल जाएंगी डीपीपी, फ्लूइड हो कोई भी टॉपिक हो, NEET की भी जेई, और हर क्वेश्चन का वीडियो सॉल्यूशन डिटेल्ड है ना। और वो भी सारे kota के टॉप फैकल्टीज बना रहे हैं, जो kota के बेस्ट टीचर्स हैं, है ना। मतलब ऐसा नहीं कि सॉल्यूशन भी हर कोई बना रहा है ना, जो टॉप टीचर्स है वही बना रहा है ना। उसके बाद कोर्सेज वाला सेक्शन बहुत काम का है। यहाँ पे भी जाओगे तो तुम्हें यहाँ पे तुम्हें डीपीपीस के वीडियो सॉल्यूशन मिलेंगे साथ में, और साथ में मैंने कई चैप्टर्स यूट्यूब पे जो पढ़ा रखे हैं जिनको कंप्लीट डिटेल में पढ़ाया है वो भी मिल जाएंगे ना। तुम्हें पेज में आगे जाना पड़ेगा, जैसे यहाँ पे जाओगे तो देखो है ना, ज्योमेट्रिकल ऑप्टिक्स पढ़ा रखा है, यूनिट्स एंड डायमेंशन, बहुत सारे चैप्टर मैंने पढ़ा रखे हैं, इलेक्ट्रोस्टैटिक्स पूरा कवर कर रखा है, ये पूरा कंप्लीट है। मतलब इसको पढ़ने का तुम्हें एक परसेंट भी कहीं से कुछ एक्स्ट्रा पढ़ने की जरूरत नहीं, हर चीज कवर्ड है इनमें ना। तो ये सारी चीजें मैं बोल रहा हूँ, जिन्होंने अभी तक वेबसाइट नहीं देखी उसको अच्छे से चेक करो ना, you will find lots of like quality content on website, मतलब इंडियाज बेस्ट कंटेंट, ठीक है। तो ये हो गया ना। तो डीपीपी करो है ना, कहीं भी पढ़ रहे हो रेगुलर डीपीपी करना बहुत जरूरी है। डीपीपी में जो भी डाउट है टीचर से पूछो है ना, या फिर जो भी सॉल्यूशन वगैरह वो प्रोवाइड करते हैं उसको क्लियर करो है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, है ना। जो बच्चे जेई की तैयारी कर रहे हैं, मुझसे पढ़ रहे हैं, उनको पता है मेन वाली डीपीपी तो करनी है उसी दिन, एडवांस वाली में डिफिकल्ट क्वेश्चन डालता हूं मैं ना, क्योंकि वो बिल्कुल चैलेंज करने के लिए होते हैं दिमाग को, तो उसको hc verma करने के बाद भी कर सकते हैं ना। मेंस वाली डीपीपी उसी दिन करनी है, एडवांस वाली में अगर नहीं हो रहा, ज्यादा डिफिकल्ट लग रहा है जैसे कुछ बच्चों को लगता है, तो तुम क्या कर सकते हो, hc verma करने के बाद एडवांस वाली डीपीपी अटेम्प्ट करो, है ना, ठीक है। उसके बाद देखो ध्यान रखो, तुम्हें ये सफिशिएंट नहीं होता, देखो ये मिनिमम है। अगर कोई बच्चा इतना भी नहीं कर रहा ना तो फिर भूल जाओ भाई, सीरीज बात है तुम्हारा सिलेक्शन नहीं होने वाला, साफ साफ शब्दों में अगर तुम इतना भी नहीं कर पा रहे हो तो तुम्हारा सिलेक्शन नहीं होगा, है ना। ये कोई नेगेटिव वर्ड नहीं है, ये सच्चाई है। दिस इज द मिनिमम, ये तो एटलीस्ट इतना तो हर एक बच्चे को करना ही करना है ना, ठीक है। इसके साथ पीवाईक्यूज भी करने होते हैं, जैसे मैं जो करता हूं मैं क्लास के अंदर ही पीवाईक्यूज करवा देता हूं सारे, है ना, बहुत सारे पीवाईक्यूज क्लास के अंदर NEET और एम्स के तो सारे कवर कर देता हूं, जो जेई के बच्चे उनको मेंस वाले करवा देता हूं, एडवांस के कुछ सिलेक्टेड करवा देता हूं, बाकी सारे पीवाईक्यूज मैं प्रोवाइड कर देता हूं ना। तो इतना तो मिनिमम लेवल है, इससे नीचे तो सेटल हो ही नहीं सकता, मतलब इसके नीचे तो कुछ एक्सेप्टेड ही नहीं है। पर उसके बाद भी हमको और करना होता है, क्यों? क्योंकि इस पॉइंट तक तुम्हारे कॉन्सेप्ट पता है अच्छे खासे बन जाएंगे, डिसेंट हो जाएंगे, पर तुम्हें बहुत सारी प्रैक्टिस की जरूरत है। अभी तुम एग्जाम में जाओगे तो क्वेश्चन तुमको आता भी होगा ना तो भी तुम सॉल्व नहीं कर पाओगे, क्योंकि तुम्हें समय ज्यादा लग रहा होगा। So you need lots of practice. तो इसके बाद प्रैक्टिस करो है ना, या तो किसी जो, जो तुम जिस भी कोचिंग में पढ़ रहे हो, अगर अच्छी कोचिंग में पढ़ रहे हो तो वहां का मटेरियल कर सकते हो, है ना, या फिर, अ, स्टैंडर्ड बुक कर सकते हो, hc verma, है ना। जनरली जो, जो बच्चे अच्छी रैंक लेके आते हैं वो दोनों खत्म करते हैं, hcv भी खत्म करते हैं, hc verma फिजिक्स में इससे बेटर कोई बुक नहीं है ना, और साथ में कोचिंग मटेरियल भी करते हैं ना। हमारे भी जो स्टूडेंट है वो भी यही कर रहे हैं ना, ठीक है। जैसे जो neet 2021 में जो बच्चे इतने अच्छे मार्क्स लेके आए फिजिक्स में, despite being it's so difficult, उन बच्चों ने hc verma कर रखी थी, है ना। कुछ बच्चों ने नहीं करी थी, कुछ बच्चों ने लेट ज्वाइन करा था जनवरी में, तो उन्होंने सिर्फ नोट्स और डीपीपी करे थे, फिर भी उसमें से कुछ बच्चे 160 प्लस स्कोर कर पाए थे आउट ऑफ 180, है ना, फिजिक्स में।
तो ये है ना, NEET के बच्चों के लिए ऑप्शनल है hc verma करना, JEE के बच्चों के लिए मस्ट है, मतलब देर इज, मतलब इसमें कोई वो नहीं हो सकता कि करो नहीं करो, करना ही करना है। कोई और बुक नहीं कर पाएगी वो काम जो hc verma करेगी। तो hc Verma is must for JEE aspirant, चाहे तुम jee main की तैयारी करो चाहे jee advanced की, इससे ज्यादा कॉन्सेप्चुअल बुक नहीं है ना, इससे ज्यादा एक्यूरेट और एरर फ्री बुक भी नहीं है। जो इसमें सात आठ एरर थे वो मैंने करेक्ट करा दिए थे 2019 में जब वर्मा सर के पास गया था, अभी वो नए वर्जन में करेक्ट हो चुके हैं ना, ठीक है। तो सेवनटीन एरर्स है, सेवनटीन एरर्स है ना, तो ये करो ना। और टॉप कोचिंग का पैकेज कर सकते हो ना, जो लोग मुझसे पढ़ रहे हैं उनको बिल्कुल physicsaholics का पैकेज प्रॉपर मिल ही रहा है, तो मैं NEET और JEE का हमने वही kota के मटेरियल को प्रॉपर अपडेट कर रहे हैं ना, उसको और बेटर कर रहे हैं न्यू एग्जाम पैटर्न के हिसाब से ना। जैसे NEET में अब सेक्शन बी भी आता है तो उसको और भी मतलब कर रहे हैं, उसमें जो मिस्टेक्स थी उसको करेक्ट करके प्रॉपर कर रहे हैं ना। तो वो पैकेज सिर्फ unacademy Plus students के लिए ना। तो ये करना है ना, इसके क्वेश्चन करना है ना। अब जरूरी नहीं है, जैसे पैकेज में जनरली कहीं तीन एक्सरसाइज कहीं चार एक्सरसाइज होती है, जरूरी नहीं है कि हर बच्चा सारी एक्सरसाइज कर पाए, बीइंग रियलिस्टिक है ना। कर पा रहे हो तो बहुत अच्छी बात है, करना का टारगेट करना चाहिए, पर कई बार इतना समय नहीं होता, जैसे ड्रॉपर में इतना ज्यादा टाइम नहीं होता, तो तुम्हें कोशिश करना है कि एटलीस्ट एक्सरसाइज वन तो खत्म करो, हो सके तो टू भी खत्म करो। मतलब तुम्हें टारगेट रखना है कि जितना कर सकते हो उतना करो। कई बच्चे पूछते हैं सर कितने क्वेश्चन करने चाहिए, अरे भाई तू जितने कर सकता है उतने कर, तू पचास कर सकता है पचास कर, सौ कर सकता है सौ कर, हजार कर सकता है हजार कर, तू जितना करेगा उतना इंप्रूव करेगा भाई। तो यहाँ पे ये नहीं होता कि कितना करना है ना, ठीक है। टारगेट तो यही होता है कि पूरा करो, पर हर बच्चा पूरा नहीं कर सकता, हर बच्चा पूरा नहीं कर पाता कंप्लीट, है ना। तो तुम्हें ये रखना है, फिर प्रायोरिटी ऑर्डर सेट करके रखना है। ऐसा नहीं है कि तुम पूरा नहीं कर पाओगे तो तुम्हारा सिलेक्शन सिलेक्शन नहीं होगा, नहीं। अगर तुम इतना भी करोगे, एक्सरसाइज वन टू कर लोगे तो भी तुम बहुत अच्छी रैंक लेके आ सकते हो ना, है ना। कई बच्चे लाते भी है भाई, है ना, क्योंकि वो उतने ही क्वेश्चन को बहुत ज्यादा फोकस के साथ कर, कर रहे होते हैं। जैसे मैं जब पढ़ाई कर रहा था इलेवन ट्वेल्थ में, मैंने सिर्फ एससी भी करी थी, सिर्फ एससी भी, मेरे पास कुछ था ही नहीं, सेल्फ स्टडी से खुद से पूरी hc verma खत्म करी थी। एंड उसके बाद मैं लगभग कोई भी क्वेश्चन कर लेता था। ड्रॉप ईयर में मैंने बताया बहुत अच्छे टीचर मिल गए थे ना, तो ड्रॉप ईयर में फिर मैंने इरोडो भी करी थी, वो इरोडो करवाते थे, इरोडो के मैक्सिमम क्वेश्चन हो जाते थे, मतलब बहुत कुछ खतरनाक वाले क्वेश्चन होते थे वो रुकते थे, बाकी हो जाते थे ना। तो अगर तुम बताए लिमिटेड क्वेश्चन भी बहुत अच्छे तरीके से करते हो ना, तो तुम बहुत अच्छी रैंक लेके आ सकते हो ना। ऑल्दो ज्यादा क्वेश्चन करने से स्पीड भी बढ़ती है ना, ये एक अलग फायदा है। ये बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप है, कई लोग मिस कर देते हैं ना। और अगर तुम ये वाली स्टेप मिस कर रहे हो तो तुम्हें रिवीजन करने में बहुत दिक्कत आएगी, है ना। ये हर सब्जेक्ट के लिए ट्रू है, नॉट जस्ट फॉर फिजिक्स। चाहे तुम फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो, मैथ्स कुछ भी पढ़ रहे हो भाई, तुम जो भी मटेरियल अभी सॉल्व कर रहे हो अपनी प्रिपरेशन के साथ, हर दस में से एक या दो क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो डिफिकल्ट होते हैं, तुम्हें डिफिकल्ट लगते हैं, या तुम पहली बार में सॉल्व नहीं कर पाते, या फिर तुम सॉल्व भी कर लेते हो पर तुम्हें लगता है कि इससे तुम्हारा कोई मिसकॉन्सेप्शन सही हुआ है। फिजिक्स में तो ऐसा बहुत होता है, तो उनको मार्क करते हुए चलो यार बेटा, जब पहला रिवीजन आएगा ना, तुम्हारे पास इतना वक्त नहीं है कि तुम ये सब फिर से सॉल्व करो। वन टेंथ टाइम है तुम्हारे पास, तीन महीने में पूरा रिवीजन होना होता है, पहला रिवीजन पूरा होता है जो इलेवन ट्वेल्थ का, है ना। कभी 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 तो सिर्फ दो महीने बचते हैं भाई, तुम्हारे पास इतना वक्त थोड़ी ना होगा कि तुम फिर से कर पाओ। तो और उस समय नए क्वेश्चन उठाना भी बेवकूफी है कि तुमने सीधे रिव्यू पैकेजेस या रैंक बूस्टर मटेरियल उठा लिया, नहीं। तुम्हें उस समय क्या करना है, टेन से ट्वेंटी परसेंट क्वेश्चन जो भी तुम अभी सॉल्व कर रहे हो उसको मार्क करते हुए चलो। हमेशा तुम्हें कुछ ऐसे क्वेश्चन मिलेंगे जो तुम्हारा मन करेगा कि यार ये मेरे से पहली बार में नहीं हुआ था, या फिर मैं इसको मैं फिर से सॉल्व करना चाहूंगा। तो भाई सबसे जो फर्स्ट रिवीजन होता है ना, उसमें कुछ भी नया नहीं उठाते और सारा फिर से नहीं कर सकते, बस इन क्वेश्चंस को करना है। और बिलीव मी, जब तुम ये क्वेश्चन करोगे ना, सब कुछ रिकॉल हो जाता है वापस, सब कुछ आ जाता है, क्योंकि यही तो तुम्हारे वीक पार्ट थे।
तो वो सारी चीजें याद आती है। तो मतलब ये चीज मेरे लिए तो बहुत मैजिकली काम करी थी ना। मैंने प्रॉपर hc verma में सब मार्क करते हुए चला, तो वो क्वेश्चन जब मैं कर, दोबारा करे मेरे को सारी चीजें याद आती गई। मतलब जो दो साल पहले पढ़ा था जो इलेवन में, वो सब याद आ रहा था ना। तो भाई ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट स्टेप है, इसको कोई भी मिस नहीं करेगा ना। अगली चीज डाउट क्लेरिफाई करते हुए चलना है, डाउट को पाइल अप नहीं करना है। याद रखना जैसे जैसे डाउट बढ़ेंगे वैसे वैसे कॉन्फिडेंस डाउन होगा। और याद रखना जिन क्वेश्चंस में तुमको डाउट है बेटा वही तो तुम्हारे कॉन्सेप्ट में लूप होल्स है, वही चीज एग्जाम में आएगी बेटा, है ना। याद रखना जो 50 में से जो 49 क्वेश्चन हो गए वो इतने इंपॉर्टेंट नहीं थे, जो एक क्वेश्चन नहीं हुआ वो इंपॉर्टेंट है। मतलब कुछ मिसिंग है, मतलब कुछ मिसिंग और उसको क्लेरिफाई नहीं करा। तो याद रखना तुम्हारी प्रिपरेशन 50% भी नहीं हुई। अगर तुमने डाउट क्लेरिफाई नहीं करे हैं तो तुम्हारी प्रिपरेशन 50% भी कंप्लीट नहीं है, क्योंकि जो चीजें मिसिंग थी उन्होंने, उनको तुमने कवर नहीं करा। इसलिए टीचर बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं कि तुम्हारा डाउट प्रॉपर क्लैरिफाई होने चाहिए ना। तो जैसे unacademy में भैया ना एससीबी वगैरह का तो हम प्रॉपर डिस्कशन में करते ही हूँ क्लास में ना, साथ में जितनी चीजों के वीडियो सॉल्यूशन प्रोवाइड कर सकते हैं वो कर देते हैं। उसके अलावा भी अगर तुम्हें कभी भी घर पे डाउट आता है तो 14 आवर्स सुबह से लेकर रात तक डाउट चलते हैं ना। तो physicsaholics में बहुत सारे फैकल्टीज हैं, फिजिक्स फैकल्टीज जो मेरे साथ काम करते हैं, है ना। तो वो सुबह से लेकर शाम तक telegram ग्रुप से तुम्हारे डाउट देते हैं ना। तो उन ग्रुप्स में से उन बच्चों को मैं ऐड करता हूं जो रेगुलर रहते हैं मेरी क्लासेस में ना, ठीक है। उसमें और इट इज नॉट पब्लिक, उसमें हर कोई एंटर नहीं कर सकता क्योंकि उसमें बहुत ज्यादा हाई क्वालिटी हम मेंटेन करते हैं, किसी भी बच्चे का कोई डाउट नहीं बनना चाहिए। साथ में unacademy पे भी आज के डाउट प्लेटफॉर्म है, तो वहां पर भी तुम डाउट क्लेरिफाई कर सकते हो ना। तो डाउट नहीं बचना चाहिए, एक भी डाउट नहीं बचना चाहिए। मेक श्योर कि वहां पे प्रॉपर डिस्कशन होता है, प्रॉपर तुम्हारे डाउट क्लेरिफाई होते हैं। अगर नहीं हो रहे हैं तो भाई दिक्कत है, नहीं हो रहे हैं तो दिक्कत है, डाउट क्लेरिफाई होना चाहिए। दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। मतलब इसमें से अगर तुम कुछ भी मिस करोगे तुम्हारा नहीं होने वाला, तुम्हारी रैंक अच्छी नहीं आएगी, याद रखना। मतलब तुम जितनी ला सकते हो ना, अगर तुम्हारी कैपेबिलिटी है 500 रैंक लाने की, बट तुम 10,000 पे गिर जाओगे, इतना फर्क पड़ता है। तो ये होने चाहिए, इन दोनों को मिस मत करना, मिस मत करना। डाउट हर एक क्लैरिफाई होना चाहिए, ये भी किसी भी सब्जेक्ट के लिए ट्रू है। अब इसके बाद जैसे फिजिक्स में जो मैं बोलता हूँ ना, देखो फिजिक्स में कई बच्चे पूछते हैं सर एनसीईआरटी के न्यूमेरिकल वगैरह करने हैं क्या? भाई समय मिल रहा है तो कर लो, पर ऐसा कोई जरूरी नहीं है ना। मतलब ये चीजें ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि भाई जो सबसे ज्यादा रिलेवेंट क्वेश्चन होते हैं तुम्हारे एग्जाम के वो नोट्स में होते हैं, उससे ज्यादा कहीं नहीं मिलते। मतलब कर सकते हो तो अच्छा, पर कोई ऐसा कोई कंपलसरी नहीं। मैं फिजिक्स ही बात कर रहा हूँ ना, केमिस्ट्री वगैरह की पता नहीं, वो तुम्हारे वो टीचर बताएंगे, मैं फिजिक्स ही बता रहा हूँ, है ना। तो न्यूमेरिकल कर सकते हो, टाइम मिल रहा है तो कर लो, बहुत अच्छी बात है भाई, है ना। क्योंकि सारे बच्चों पे इतना समय नहीं होता। जो जनरली बच्चे टॉपर वगैरह होते हैं उनका बहुत सारा वो स्पीड में कर रहे होते हैं, बहुत पहले से प्रिपरेशन कर रहे होते हैं, उनके पास समय होता है, वो कर लेते हैं। कर सकते हो तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो कोई ऐसा लोड नहीं लेना है ना। पर एक रीडिंग जरूर मानना है, क्यों? क्योंकि रीडिंग एक अच्छी हैबिट होती है। कई बार मैंने बच्चों को देखा है कि एग्जाम में क्वेश्चन वो दो दो तीन तीन बार पढ़ते हैं, उनको तब से क्वेश्चन समझ में आता है। भाई ऐसे तो तुम अपना समय बर्बाद कर दोगे ना। तो यार रीडिंग में कई बच्चों को दिक्कत आती है, भाई दिक्कत आ रही है इसका मतलब ये नहीं कि वो चीज तुम नहीं करोगे, इसका मतलब है वो तुम्हारी वीक है जो, और जब तुम प्रैक्टिस करोगे तभी वो इंप्रूव होगा। भाई रीड करने में तुम्हें अपना दिमाग लगाना पड़ता है। क्लास में तो मैंने तुम्हें हर चीज खोल खोल के समझा दी, पर अब जब तुम रीड करते हो ना तो तुम्हारा खुद का दिमाग लगता है ना। तो चिंता मत करो, रीडिंग तुम्हें पहले नहीं करनी है। जैसे जो भी चैप्टर मैंने पढ़ा दिया है, जैसे लेट्स से मैंने रोटेशन पढ़ा दिया है ना, है ना, या फिर कोई भी वर्क पावर एनर्जी पढ़ा दिया और कोई भी चैप्टर पढ़ा दिया, तो जब मैं पढ़ा दूँगा तुम hc verma कर लोगे, डीपीपी कर लोगे, मटेरियल कर लोगे, तुम्हारे डाउट सोल्व हो जाएँगे। तो उस पॉइंट तक तुम खुद एक डिसेंट लेवल पे पहुँच गए। तो अब तुम्हें खोल के पढ़ना है एनसीईआरटी। बिलीव मी तो पंद्रह से बीस मिनट में पढ़ पढ़ के मतलब यूँ कर दोगे ना, हो गया मेरा डन, आई एम डन। मतलब इससे ज्यादा, क्योंकि इस बुक में कुछ है नहीं, it's actually very factual book है ना, इसमें एक्सप्लेन नहीं करा। अगर तुम इसको पढ़ के सीखने की कोशिश करोगे तो सीख नहीं पाओगे, दैट इज नॉट पॉसिबल, क्योंकि इसमें एक्सप्लेनेशन है ही नहीं। और मतलब कॉम्पिटिशन के हिसाब से सिक्सटी सेवेंटी परसेंट भी नहीं होती है ना, NEET के हिसाब से भी नहीं होता सिक्सटी सेवेंटी परसेंट है ना। तो मतलब एक्सप्लेनेशन नहीं, फैक्ट्स आ रहे हैं, चीजें सारी है, पर कोई एक्सप्लेनेशन नहीं है, तो इसको पढ़ के तुम सीख नहीं सकते। पर जब एक बार तुम्हें ऑलरेडी आता है तो आई रिकमेंड कि ये करना चाहिए ना, मतलब अपने आप को तुम्हें कमजोर या वीक नहीं बनाना है। पंद्रह बीस मिनट में पढ़ो यार चैप्टर, हटाओ यार, साइड में करो, है ना। और ये जो बच्चे पता है इलेवन ट्वेल्थ में उनको boards में भी काम आएगा, boards में भी काम आता है एनसीईआरटी, है ना, क्योंकि उसमें तो लिखना होता है यार तुमको। तो आई रिकमेंड है ना, न्यूमेरिकल करना इज योर ऑप्शन, अगर समय है तो करो, पर रीड एक मैं तो रिकमेंड करता हूँ, एक रीडिंग माननी चाहिए। स्पेशली देखो अगर तुम मुझसे पढ़ रहे हो तो भाई देखो हमारे तो नोट्स में हम हर चीज कवर कर लेते हैं ना। अगर तुम इतने मतलब फॉर्चुनेट नहीं हो या फिर तुम कोई उतनी अच्छी कोचिंग में नहीं पढ़ रहे हो तो हो सकता है तुम्हारे टीचर्स ने बहुत सारी चीजें छोड़ दी हो। Indeed it is very common, local coachings में ऐसा बहुत हो रहा होता है ना, मतलब सिलेबस से नाम का कंप्लीट होता है तुम्हारा। अगर तुम डिटेल में अंदर जाओगे ना, टॉपिक से बस नाम होता है, डिटेल में अंदर जाओगे ना, तुम्हारा तुम्हें पता है थर्टी फोर्टी परसेंट भी कुछ कंप्लीट नहीं हुआ है। तो एटलीस्ट तुम पढ़ोगे तो ऐसी कोई चीजें तुम्हारी छूटी हैं तो वो कवर हो जाएँगे ना, है ना। वीकेंड रिविजन भाई करो, है ना। जैसे भाई हम तो हर संडे को क्विज करते हैं, जैसे फिजिक्स का हर संडे को क्विज होता है, NEET में भी जेई में भी, है ना, मैक्सिमम जगह करते हैं ना, अच्छे टीचर्स क्विज लेते रहते हैं ना, ताकि तुमने उस वीक में जो भी पढ़ा है पता चले कि तुम किस लेवल पे कर पा रहे हो उसे, है ना, ठीक है। तो उसमें भाई वीकेंड रिवीजन करो। देखो रिवीजन में कई बच्चों के डाउट होते हैं कितने करने चाहिए। देखो भाई एक तो डेली रिवीजन होता है तुम्हारा हर रोज जो पढ़ा है ना, उसके बाद भी और रिवीजन करना होता है, not just in chemistry, physics में भी करना होता है यार, फिजिक्स भी भूलते हो तुम, मतलब भूल जाओगे, है ना। तो तुम्हें क्या होता है फिर वीक में पूरा एक रिवीजन कर लो, उस वीक में जितनी भी क्लास हुई थी तीन चार पांच छह, उन पूरी पूरा रिवीजन कर लो एग्जाम से पहले। क्विज से पहले तीन घंटे बैठो, एक घंटे फिजिक्स का रिवीजन, एक घंटे केमिस्ट्री, एक घंटे जो भी है तुम्हारा, है ना, रिवीजन हो गया ना, पूरा रिवीजन कर लिया ना, तो ये वीकली रिवीजन हो गया, तो चीजें दिमाग में और अच्छे से बैठ गई। क्विज दो, जो गलतियाँ हुई उनको एनालाइज करके आगे बढ़ो ना। उसके बाद मंथली रिवीजन करना होता है, जैसे हर मंथ में एक प्रॉपर मॉक टेस्ट होता है ना, NEET पूरे NEET के लेवल पे या जेई के लेवल पे, है ना, प्रॉपर जो तीन घंटे का जिसमें तीनों सब्जेक्ट आते हैं, प्रॉपर टेस्ट होता है ना। तो भाई इसको दो, है ना, इससे पहले फिर पूरा मंथ का रिवीजन करो ना, क्योंकि टेस्ट भी देने जा रहे हो, इसमें भी तुम्हें बिलीव मी यहां पर भी तीन घंटे लगेंगे, यहां पर भी तीन घंटे लगेंगे, क्योंकि इस पॉइंट तक तुम ऑलरेडी दो से तीन रिवीजन कर चुके हो, ये अगला रिवीजन है। तुम जितने रिवीजन करते जाते हो ना तुम्हारे नोट्स के, वो चीजें तुम्हारे दिमाग में बैठती जाती हैं। पहले रिवीजन में अगर एक दिन की क्लास में डेढ़ से दो घंटे लग जाते हैं, उसके बाद बहुत कम समय हो जाता है, उसके बाद उसको रिवाइज करने में पांच से छह मिनट लगेंगे। मतलब अगर तुम सफिशिएंट रिवीजन करते हो ना, तो जब तुम फाइनल एग्जाम में जाओगे ना, तुम्हारे पूरे नोट्स, जैसे फिजिक्स अकेले के पूरे नोट्स इलेवन ट्वेल्थ के रिवाइज करने में तुम्हें दो घंटे से ज्यादा नहीं लगेंगे। तुम अगर सफिशिएंट रिवीजन कर रहे हो तो तुम्हें याद हो जाता है तुमने किस पेज पे क्या लिखा है। तो नोट्स इतने अच्छे से तैयार होने चाहिए, स्पेशली जो बच्चे मुझसे पढ़ रहे हैं, क्योंकि नोट्स ही सब कुछ है, नोट्स आर हंड्रेड परसेंट सफिशिएंट।
नोट्स के बाहर से कोई कॉन्सेप्ट नहीं आना है, कोई कॉन्सेप्ट नहीं आना है तुम्हारा ना, तो बहुत इंपॉर्टेंट है ना। तो मंथली रिवीजन करो यार नोट्स का, नोट्स का जितना रिवीजन करोगे उतना अच्छा है, जितना कर सकते हो यार। मैं तो रिकमेंड करता हूँ एग्जाम से पहले ट्वेंटी थर्टी रिवीजन हो जाने चाहिए तुम्हारे नोट्स के, है ना। तो रेगुलर मॉक टेस्ट देने ही देने हैं ना, वो तो आई थिंक होंगे, जो अच्छी कोचिंग में रहोगे तो वो हमेशा होते हैं, उसकी तुम्हें चिंता नहीं करनी। Paper Analysis है ना एंड रेक्टिफिकेशन। तुमने बेटा तीन घंटे का एग्जाम दिया है, उसका तुमने एनालाइज नहीं करा पेपर को, तो तुमने फिफ्टी परसेंट पर्पस फोरफीट कर दिया पेपर का, मतलब तुमने बर्बाद कर दिया है। ये बहुत ज्यादा अगली बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट स्टेप है। अगर ये नहीं करोगे ना तो तुम्हारे नंबर इंप्रूव नहीं करेंगे। कई बच्चे बोलते हैं सर मेरे मार्क्स इतने पटक गए, इससे ज्यादा इंप्रूव नहीं हो रहे, मेरा पूरा सिलेबस कंप्लीट इंप्रूव ही नहीं हो रहा। अरे तुम ये नहीं कर रहे हो, ये करोगे तो इंप्रूव करेंगे। कई बच्चे बोलते हैं सर सिली मिस्टेक हो जाती है बार बार, इंप्रूव ही नहीं हो रही सर, दस मॉक टेस्ट दे दी इंप्रूव ही नहीं हो रही। अरे तुम कर ही नहीं रहे हो भाई, तो इंप्रूवमेंट कैसे होगा? तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, है ना। इस पे मैं इंडीड एक वीडियो अभी बना के डालने वाला हूँ, इसकी लिंक मैं डाल दूंगा, डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी प्रॉपर। ये फॉर्म मैंने बना रखा है Paper Analysis का, है ना, तो ये फॉर्म भी मैं बता डाल दूंगा और ये वीडियो डाल दूंगा कि बिल्कुल प्रॉपर एनालिसिस है ना हर टेस्ट का, ये हर सब्जेक्ट में जरूरी है ना। प्रॉपर एनालिसिस किस तरीके से करा जाता है उस पर एक वीडियो बना के डाल दूंगा, उसको जरूर देख लेना है ना, ठीक है। और याद रखो भाई अपने टीचर के साथ टच में रहो ना, है ना, जो भी टीचर्स है उनके साथ ऑनेस्टली बताओ जो भी दिक्कत है ना, झूठ ना बोलो टीचर से जाके, है ना, जो भी दिक्कत है ऑनेस्टली बताओ कि सर पढ़ाई नहीं हो रही है, सर ये दिक्कत आ रही है, सर मन नहीं कर रहा है पढ़ने का। तो तुम्हारे जो टीचर्स है वो तुम्हें सॉल्यूशन बताएंगे, हर चीज का सॉल्यूशन होता है यार। और पढ़ाई में ना मन, पढ़ाई पढ़ने का मन ना करना भी बहुत नॉर्मल सी चीज है, कॉमन सी बात है, बहुत से लोगों के साथ होता है ना। तो हर चीज का सॉल्यूशन है, हर चीज का सॉल्यूशन है ना, ठीक है। तो बताओ ना, जैसे भाई मैं unacademy पे लगभग हर रोज मेरा एक स्पेशल क्लास होती है which is a free class, which is completely free class है ना। तो उसमें मैं भाई बच्चों के साथ बात करता हूँ ना, रेज हैंड पे भी बात करते हैं, मतलब वॉइस कॉल पे, टेक्स्ट में बात करते हैं, बच्चों की जो भी क्वेरीज है रिजॉल्व करते हैं ना, है ना। तो always be in touch with your mentors, है ना। तुम भी कर सकते हो, है ना, वो तो फ्री क्लास होती है, तुम में से भी कोई भी अगर तुम unacademy Plus में नहीं हो तब भी आके इंटरेक्ट कर सकते हो। इसमें मैं वीडियो बना के डाल दूंगा, ठीक है भाई। तो आज का सेशन इतना ही है ना, और ठीक है इस चेकलिस्ट को, इसका स्क्रीनशॉट ले लो ना, ताकि मतलब तुम्हारी चेकलिस्ट की तरह बिहेव करे तुम, है ना, देख पाओ कि तुम इनमें से कुछ मिस तो नहीं कर रहे हो ना। और ये सारी चीजें बहुत इंपॉर्टेंट है ना, ठीक है भाई। और बाकी इसको शेयर कर देना जो भी तुम्हारे अच्छे दोस्त हैं, जिनके लिए तुम जो, जिनको तुम चाहते हो कि भाई तुम्हारे NEET और JEE निकाल पाए ना, तुम्हारे जो दोस्त उनके साथ शेयर कर देना। Bye bye, see you. Video को लाइक वगैरह कर देना है ना, और सारी डिस्क्रिप्शन में लिंक है ना, यूट्यूब चैनल तो है ही, तुम वेबसाइट की भी और telegram चैनल की भी ना। Bye bye guys, see you, bye bye.